हेलो दोस्तों तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए गेहूँ के आटे से बनी हुई क्रिस्पी और टेस्टी मसाला पापड़ी। बहुत ही बढ़िया पापड़ी बन करके ये तैयार होती है। एक बार बस बना लीजिए और पूरे दो महीने के लिए आप इनको स्टोर कर सकते हैं और इसके साउंड से आपको पता चलेगा कि ये कितनी बढ़िया बनी है। एकदम क्रिस्पी बनी है, बहुत ही टेस्टी बनी है। जब कोई त्यौहार हो या फिर मेहमान आने वाले हों तो आप इस तरह से बना करके इनको रख सकते हैं और चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं गेहूँ के आटे से बनी हुई हेल्दी मसाला पापड़ी। मसाला पापड़ी बनाने के लिए हम लेंगे एक बाउल में दो कप गेहूँ का आटा। तो इस तरह से हम इसको छान करके लेंगे और कोई भी कप या कटोरी के माप से ले लेंगे। पापड़ी को क्रिस्पी और खस्ता बनाने के लिए आधा कप लेंगे यहाँ पर सूजी। ये बारीक वाली सूजी हमने यहाँ पर ली है। यदि मोटी वाली है तो मिक्सी में चला करके लें। तो यहाँ पर हमने आधा कप ली है। अब यहाँ पर हम मिलाएँगे मसाले। तो एक छोटा चम्मच लेंगे यहाँ पर हम अजवाइन, एक छोटा चम्मच जीरा, ये साबुत जीरा हमने यहाँ पर लिया है। और 10 से 12 काली मिर्च को कूट करके लेंगे, यानी कि क्रश करके लेंगे, इनका हमें पाउडर नहीं लेना है। तो ताज़ी काली मिर्च को कूट करके लेंगे इस तरह से। चौथाई चम्मच लेंगे हींग, इससे पापड़ी में फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। यदि पसंद हो तो मिलाएँ, वरना स्किप कर सकते हैं। कलर के लिए लेंगे यहाँ पर हम एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच लेंगे लाल मिर्च पाउडर। इससे हमारी पापड़ी मसालेदार और चटपटी बनेगी। और आधा चम्मच मिलाएँगे इसमें हम हल्दी पाउडर, इससे कलर अच्छा आता है। और टेस्ट के अकॉर्डिंग मिला देंगे इसमें हम नमक। आप चाहें तो यहाँ पर सौंफ भी मिला सकते हैं, हमने यहाँ पर नहीं मिलाई है। और एक चम्मच ले लेंगे यहाँ पर कसूरी मेथी, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और फ्लेवर भी बहुत बढ़िया से आता है पापड़ी में। इसको हथेलियों से क्रश करके मिलाएँगे, इससे ज़्यादा हम मसाले इसमें नहीं मिलाएँगे। और अच्छे से इसको हमें मिक्स कर लेना है इस तरह से, जिससे कि मसाले बराबर से आटे में मिक्स हो जाएँ। आप चाहें तो यहाँ पर चाट मसाला मिला सकते हैं, पर हमने नहीं मिलाया है। पापड़ी को क्रिस्पी बनाने के लिए यहाँ पर हम मोयन लगाएँगे, ऑयल से, घी से नहीं लगाएँगे। तो यहाँ पर हमने थ्री टेबल स्पून भर करके ऑयल लिया है और उसको अच्छे से मोयन कर लेना है आटे को। तो इस तरह से मिक्स कर लेंगे आटे में मोयन को। जब हम मठरी बनाते हैं तब घी का प्रयोग करते हैं। तो इस तरह से मुट्ठी बनने तक हमें अच्छे से इसमें मोयन लगा लेना है। तो मोयन लग करके तैयार हो गया है। अब यहाँ पर हम लेंगे नॉर्मल पानी और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका टाइट डो बनाएँगे। इसका आटा हमें सॉफ्ट नहीं लगाना है, थोड़ा पूड़ी की तरह लगाना है, जिस तरह से पूड़ी के लिए आटा लगाया जाता है। तो थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका हमें डो बना लेना है अच्छे से। ये देखिए, पापड़ी के लिए हमें इतना सख्त आटा लगाना है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, वरना हमारी पापड़ी लंबे समय के लिए क्रिस्पी नहीं रहेगी, सॉफ्ट हो जाएगी। तो इस तरह से हमने लगा करके तैयार कर लिया है इसको। एक चम्मच ऑयल डाल करके इसको हमें मिक्स कर लेना है।
क्योंकि इसे हमें थोड़ी समय के लिए रेस्ट पर रखना है तो ये सूखे ना तो ऊपर से हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे और कवर करके 15 से 20 मिनट के लिए इसे हमें रेस्ट करने देना है। उसके बाद ही हम पापड़ी बनाएँगे। तो 20 मिनट हो गए हैं, अब हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया से ये आटा गूंद करके तैयार हो गया है। अब इसकी हमें लोइयाँ कट कर लेनी है, जिससे कि हम पापड़ी बना करके तैयार कर सकें। तो इस तरह से हमने चार बॉल तैयार कर ली हैं और इसको हम कवर करके रख देते हैं, जिससे कि आटा सूखेगा नहीं। तो इसको हम तब तक बेलते हैं। आप चाहें तो हथेलियों से इस तरह से इसको थोड़ा सा बड़ा कर लें और इसको इस तरह से हम बेलेंगे। इसमें आटा नहीं लगाएँगे सूखा, ना ही ऑयल लगाएँगे, सीधे ऐसे ही इसको हम बेलेंगे और बहुत ही आसानी से बेल करके तैयार हो जाती है। बिल्कुल भी पटरी पर नहीं चिपकता है और जितना पतला हो सके उतना पतला बेलें, जिससे कि पापड़ी बने। इसकी हमें मठरी नहीं बनानी है, पापड़ी बनानी है। तो इस तरह से इसको हमें पतला बेलना है। जैसे कि मार्केट की पापड़ी होती है एकदम क्रिस्पी खस्ता, वैसे ही बन करके तैयार होगी। तो इस तरह से इसमें हम कांटे से छेद करेंगे, जिससे कि जब हम ऑयल में इनको फ्राई करें तो बिल्कुल भी फूले नहीं। तो इस तरह से हमने अच्छे से इनमें छेद कर लिया है। अब हम कोई कटोरी या गिलास लेंगे जिससे कि हम पापड़ी को कट कर लें, या कटर हो आपके पास तो उससे भी काट लें। इस तरह से गिलास से हम इनको पापड़ी का शेप दे देंगे। एक बार में ढेर सारी पापड़ी बन करके तैयार हो जाती हैं। और जो एक्स्ट्रा आटा है इसको हम बाकी आटे में मिक्स कर करके बाद में बेल लेंगे। तो इसको हम साइड में रखते हैं। और ये देखिए कितनी बढ़िया पापड़ी बनी है, एकदम पतली पापड़ी बनी है, जैसे कि मार्केट की पापड़ी होती है। इतनी ही पतली पापड़ियाँ बना करके हमको तैयार करनी है। तो इनको हम एक प्लेट में रखते जाएँगे। आप एक के ऊपर एक भी रख सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगी ये प्लेट में। तो बन करके तैयार हो गई हैं। चलिए फ्राई करते हैं। तो ऑयल को हमने अच्छे से गर्म कर लिया है। गैस की फ्लेम को एकदम मीडियम टू लो रखा है और इनमें हम पापड़ी डाल करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे। बहुत ही झटपट फ्राई भी हो जाती हैं, ज़्यादा समय भी नहीं लगता है क्योंकि ये एकदम पतली बनी हुई हैं। एक बैच को फ्राई होने में करीब दो से तीन मिनट लगता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो अलटते पलटते बढ़िया से इनको हमें फ्राई कर लेना है। ज़्यादा कलर इसका हम डार्क नहीं करेंगे वरना ये कड़वी हो जाएँगी। जब ऑयल में बबल ख़त्म हो जाए तब समझ जाइएगा कि बढ़िया से ये सिक करके तैयार हो गई हैं। तो इस तरह से इनको हम निकाल लेंगे और बाकी पापड़ियाँ भी इसी तरह से हम फ्राई करेंगे। जब आप पापड़ियाँ डालेंगे तो इसमें काफ़ी बबल रहेंगे। जब धीमे धीमे बबल ख़त्म हो जाएँगे और अच्छे से क्रिस्पी हो जाएँगी तो ये तैर करके ऊपर आ जाएँगी। ये देखिए बबल ख़त्म हो गए हैं, बढ़िया से फ्राई हो गई हैं। इनमें मसाला डाला है तो इसमें ज़्यादा डार्क कलर नहीं आएगा। तो इस तरह से हमने इन्हें भी फ्राई कर लिया है। तो बाकी पापड़ियाँ भी हम इसी तरह से फ्राई करके निकाल लेंगे।
तो ये लीजिए बन कर के तैयार हैं हमारी गेहूँ के आटे से क्रिस्पी मसाला पापड़ी। बिल्कुल मार्केट के जैसी मसाला पापड़ी बन कर के तैयार हुई है, जैसे कि आप पापड़ी चाट खाते हैं। आप इससे पापड़ी चाट बनाइए या फिर चाय के साथ ऐसे ही सर्व कीजिए। बहुत ही टेस्टी बनी है, बहुत ही क्रिस्पी बनी है। ये देखिए, और इनका साउंड आप सुन सकते हैं कितनी बढ़िया बनी है, एकदम खस्ता क्रिस्पी बन करके तैयार हुई हैं हमारी पापड़ियाँ। आप इनको एक बार बना करके पूरे 2 महीने के लिए स्टोर करिए और चाय के साथ एंजॉय कीजिए। आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको गेहूं के आटे की पापड़ी ये कैसी लगी है। अपना कीमती समय देने के लिए thank you.